Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज के वीडियो में जो प्रश्न लेकर के आया हूं बहुत ही इंपॉर्टेंट है और मैं आपको बता दूं ये जो प्रश्न है इनको कहते हैं बीजगणित Algebra. बीजगणित Algebra के प्रश्न हैं, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। सभी प्रश्न परीक्षा में पूछे गए हैं और ये प्रश्न आपका आरआरबी 2018 में पूछा गया था। प्रश्न है, निम्न समीकरण में x का मूल्य ज्ञात करें। X का मूल्य ज्ञात करना है, समीकरण आपको ये दे रखा है, इस x का हमको मान ज्ञात करना है। ठीक है, अब देखिए सीधा सीधा सॉल्व करेंगे तो 16 में से आप 4 को घटा देंगे, 12 बचेगा, गुने का साइन आप गुना लेंगे। 13 में से 6 को घटाएंगे तो आपका 7 बचेगा। ठीक है, कितना डिवाइडेड बाय आपको कितना दे रखा है, x बराबर कितना दे रखा है दोस्तों आपको यहाँ पर 12। ठीक है, इतना ही तो आपको दे रखा है। अब देखिए इसको जब मैं कटाऊंगा तो ये क्या कटेगा, 12 से सीधा सीधा आपका ये 12 कट जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, 7 डिवाइडेड बाई एक्स हो जाएगा। ये बात क्लियर है, 7 डिवाइडेड बाई एक्स है तो इसका मतलब क्या हो जाएगा कि x की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 7। कैसे हो जाएगी मैं आपको बता रहा हूं। देखिए 7 डिवाइडेड बाई आपका ये x ही तो है, क्लियर, 7 डिवाइडेड बाई एक्स है। अगर मैं सोचिएगा प्रश्न को समझिएगा, बराबर एक बट्टे एक से इसका अगर मैं गुना कर दूं ऐसे क्रॉस मल्टीप्लाई, बटे में जब कोई संख्या होती है तो बराबर में क्या हो जाता है, क्रॉस मल्टीप्लाई। एक्स का मल्टीप्लाई मैं एक से करूंगा ये एक्स हो जाएगा, बराबर एक का मल्टीप्लाई सात से करूंगा सात हो जाएगा, एक्स का मान निकल के आएगा सात। सात दे रखा है सी ऑप्शन में। हमेशा याद रखना अगर इस तरीके की आपकी वैल्यू आपकी बन रही है डिवाइड में, एक्स का मान सात ही रहेगा, अगर डिवाइड में दे रखा है सात ही रहेगा, छः होगा छः रहेगा, कुछ भी हो उसे आप इस तरीके से सॉल्व करने का जो मेथड है याद रखिएगा, आपका आंसर वही रहेगा। तो आपको कंफ्यूजन करने के लिए सिर्फ ये वैल्यू दी गई थी कि आप जब इसको कटाएंगे तो सात के डिवाइड में एक्स आएगा और सात के डिवाइड में एक्स आएगा, हम एक्स से डिवाइड करेंगे सात में तो एक्स से आप डिवाइड कर सकते हो सात में, नहीं कर सकते क्योंकि आपको पता ही नहीं है एक्स की वैल्यू कितनी है। ठीक है, तो ये कंफ्यूजन करने के लिए था प्रश्न, एक्स की वैल्यू आपकी सात ही रहेगी। सबकी समझ में प्रश्न अच्छे तरीके से आ गया। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, यदि 19x स्क्वायर बराबर 100 का स्क्वायर माइनस नब्बे का स्क्वायर है तो x का मान है। तीन बार ये प्रश्न परीक्षा में अभी तक आ चुका है, तीन बार, तीन बार आ चुका है, तो आप खुद अच्छे से जानते हैं कि कितना इंपॉर्टेंट प्रश्न रहेगा। 19x स्क्वायर बराबर 100 का स्क्वायर माइनस नाइन्टी का स्क्वायर। अब देखिए आप इसको ध्यान से देखेंगे तो क्या आपको कुछ समझ में आ रहा है? इसको ध्यान से देखने पर, ध्यान से देखने पर आपको समझ में आ रहा है कि ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, ये फॉर्मूला हमारा बन रहा है। ठीक है, ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, तो ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर फॉर्मूला हमारा क्या होता है आप जानते हैं, ए प्लस बी ठीक है, इंटू ए माइनस बी, ये हमारा फॉर्मूला होता है। बस इसी फॉर्मूले में संख्या रखनी है, हमारा आंसर आ जाएगा। ठीक है, देखिए हमारा यहाँ पर कितना दे रखा है, उन्नीस एक्स स्क्वायर बराबर बराबर हम इस फॉर्मूले के अनुसार चलेंगे तो ए प्लस बी करेंगे, ये हमारा ए है ये बी, दोनों को जोड़ रहे हैं तो सौ को नब्बे को जोड़ेंगे ये एक सौ नब्बे हो जाएगा। फिर इंटू है तो इंटू ले लेंगे। फिर क्या हो रहा है, ए माइनस बी, मतलब ए में से माइनस कर देंगे बी को, सौ में से माइनस कर देंगे नब्बे, कितना बचेगा, दस बचेगा। ठीक है, अब उन्नीस से आप कटाएंगे, उन्नीस एकम उन्नीस कटेगा और एक ही जीरो मतलब दस बार में कट जाएगा, गुने कितना दस, उन्नीस से ये कट गया, यहाँ क्या बचा, एक्स स्क्वायर बचा आपका। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर दस गुने दस कितना हो जाएगा, ये सौ हो जाएगा। इधर क्या है आपका एक्स स्क्वायर। अब स्क्वायर को आप यहाँ से हटाएंगे तो बराबर के इधर आके इस पर रूट लग जाएगा, तो एक्स का मान कितना हो जाएगा, सौ का रूट कितना होता है आप जानते हैं दस, सौ का स्क्वायर रूट दस होता है, तो एक्स का मान कितना निकल के आ गया, दस निकल के आ गया। दस आपको पहले ऑप्शन में दे रखा है, ये बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। सबकी समझ में प्रश्न अच्छे तरीके से आ गया। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, यदि x माइनस रूट एक्स बराबर नब्बे है तो रूट एक्स का मान ज्ञात करो। ये प्रश्न भी आपका तीन बार परीक्षा में आया है और बहुत ही ज़रूरी प्रश्न है। देखिए रूट एक्स का मान किसका पूछ रहा है, आपसे पूछ रहा है रूट एक्स का मान। ठीक है, रूट एक्स बराबर क्या होगा। अब देखिए मैं आपको एक चीज़ बता दूं, रूट एक्स का मतलब क्या है। जैसे कि रूट एक्स का मतलब है, जैसे कि अगर रूट में आपका सौ होगा, रूट में दोस्तों आपका सौ होगा तो उसे सॉल्व करने पर कितना आएगा, दस आएगा। रूट में नहीं आएगा, रूट एक्स रूट आपका सौ है तो इसका मान कितना आएगा, दस आएगा। ठीक है, तो इसका मतलब यहाँ पर जो वैल्यू दी गई है वो आपकी क्या दी गई है, रूट एक्स का मान, मतलब स्क्वायर रूट में वैल्यू दी गई है ये वाली। इतनी बात दोस्तों क्लियर है, क्योंकि आपसे रूट एक्स का मान पूछ रहा है, एक्स का नहीं रूट एक्स का। तो रूट एक्स का मतलब क्या है, आपकी ये जो वैल्यू दी गई है सब स्क्वायर रूट में। अगर मैं दस का स्क्वायर करूंगा सौ हो जाएगा, भाई दस का स्क्वायर करूंगा सौ हो जाएगा, और सौ का मैंने स्क्वायर रूट किया दस। बिल्कुल इसको समझाने के लिए, तो इसका मतलब ये जो वैल्यू है ये स्क्वायर रूट में है, तो मैं इनका सभी का स्क्वायर करके देख लूंगा। तो यहाँ पर आपको समीकरण दिया गया है कितना, x माइनस रूट एक्स बराबर का नब्बे। मैं क्या करूंगा, पहला ऑप्शन लेके चलूंगा, x की जगह मैं कितना रखूंगा, इसका स्क्वायर रखूंगा क्योंकि स्क्वायर रूट की वैल्यू है, तो x की जगह मैं कितना रख के देखूंगा, हंड्रेड माइनस रूट में कितना आ जाएगा हंड्रेड बराबर कितना नब्बे। इतनी बात समझ में आई। अब ये कितना है दोस्तों, हमारा सौ है, माइनस रूट सौ का मान कितना हो जाएगा दस बराबर कितना नब्बे। भाई सौ में से दस कटाएंगे कितना हो जाएगा नब्बे आएगा कि नहीं आएगा, तो नब्बे आपका नब्बे के बराबर हो गया। तो हमारा रूट एक्स का मान कितना हो जाएगा दस हो जाएगा। पहला ऑप्शन हो गया सही आंसर। अगर इससे हमारा नब्बे की वैल्यू नब्बे के बराबर नहीं आती तो दूसरा ऑप्शन लेके देखते हैं। दूसरा ऑप्शन नौ नहीं, नौ का स्क्वायर, जैसे दस का स्क्वायर लिया ऐसे ही नौ का स्क्वायर। समझ में आई बात, प्रश्न समझ में आ गया। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, यदि x प्रतिशत का पंद्रह प्रतिशत बराबर एक दशमलव दो प्रतिशत है तो x का मान ज्ञात करें। 2016 में यह प्रश्न पूछा गया था। अब देखिए प्रश्न आपको दे रखा है x प्रतिशत का, का का मतलब आप जानते हैं मल्टीप्लाई कितना, पंद्रह प्रतिशत बराबर एक दशमलव दो प्रतिशत। अब देखिए सीधा सीधा समझिए कि प्रतिशत से तो आपका ये प्रतिशत कट जाएगा और x प्रतिशत का मतलब क्या है, x लिखेंगे और प्रतिशत का मतलब बटे में सौ लिखेंगे। क्लियर, बराबर बराबर के इधर क्या है एक दशमलव दो। अब ये मल्टीप्लाई में है, ये बराबर के इधर आएगा तो इसके बटे में नहीं हो जाएगा, तो ये जो पंद्रह है ये कहाँ जाएगा, इसके बटे में। ठीक है, अब यहाँ से दशमलव हटाएंगे तो दशमलव के बाद एक संख्या है तो यहाँ पर क्या आ जाएगा दोस्तों आपका एक जीरो आ जाएगा। ठीक है, अब देखिए इसको सॉल्व कर लीजिए, जीरो से आपका जीरो कट जाएगा, पाँच से कटाऊंगा पाँच दूने का दस, पाँच तिरिक का पंद्रह, तीन से कटाऊंगा ये हो गया तीन चौक के बारह, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, इधर x है ये कितना हो गया दो चौक के आठ, x का मान कितना निकल के आ गया आठ निकल के आ गया, जो कि सी ऑप्शन में दे रखा है। सभी की समझ में अच्छे तरीके से प्रश्न आ गया होगा। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, यदि समीकरण x square minus six k x का x plus five बराबर जीरो का मूल पाँच है तो k का मान है, k का मान पूछ रहा है। आठ बार परीक्षा में ये प्रश्न पूछा गया है, आठ बार। समीकरण आपको जो दे रखा उसे लिखिए, x square minus six k x plus five equal to zero का मूल कितना है पाँच। यहाँ पर आपको मूल दे रखा है पाँच, तो मूल का मतलब क्या है कि x की वैल्यू आपको यहाँ पर पाँच दे रखी है, x की वैल्यू। तो x की वैल्यू हमें पता है पाँच जब दे रखी है तो हम क्या करेंगे, x की जगह यहाँ पर पाँच लिखेंगे, मतलब पाँच का स्क्वायर माइनस सिक्स के x की वैल्यू पाँच है तो पाँच लिखूंगा, प्लस पाँच बराबर का जीरो। पाँच का स्क्वायर करूंगा पच्चीस माइनस पाँच का छः से मल्टीप्लाई पाँच छः के तीस, पाँच छः के तीस के हो जाएगा, पाँच छः के तीस और ये के प्लस कितना पाँच बराबर जीरो। अब देखिए ये प्लस का पाँच है और ये प्लस का पच्चीस है, तो पाँच और पच्चीस ये कितना हो जाएगा, प्लस प्लस के मैं एक तरफ कर लूँ तो ये प्लस का तीस माइनस का तीस के बराबर का ज़ीरो, ठीक है। अब देखिए ये माइनस का आपका तीस के है, मैं इस प्लस तीस के बराबर के इधर ले जाऊंगा तो ये माइनस का तीस के हो जाएगा। भाई माइनस से तो माइनस कट गया, तीस से तीस कट जाएगा एक बार में, तो के की वैल्यू हमसे पूछ रहा था, के की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एक आ जाएगी। पहला बी ऑप्शन आपके प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। क्लियर हुई बात। और आठ बार परीक्षा में ये प्रश्न आया है। अब आपको जब मूल पाँच दे रखा है तो आपको डायरेक्ट समझना चाहिए कि हमें x की वैल्यू पाँच दे रखी है, उसके बाद सवाल आपका इजी हो जाएगा। समझ में आ गई दोस्तों बात। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, यदि a plus एक के बटे में a बराबर रूट थ्री है तो a की पावर तीन प्लस एक के बटे में a की पावर तीन का मान ज्ञात करें। GROUP - D 2018 का पूछा गया प्रश्न। अब Algebra के ये प्रश्न मैंने आपको पहले कराए हैं तो आपको डायरेक्ट पता होगा कि यहाँ पर दोस्तों आपको कौन सी पावर दे रखी है, तीन पावर दे रखी है। जब पावर तीन होता है तो क्या करते हैं, इसका मल्टीप्लाई हम इससे करते हैं, ठीक है, ये बात आपको क्लियर है। तो मैं क्या करूँगा, इसको पहले यहाँ पर लिखूंगा रूट थ्री को और इसको इसके ऊपर पावर रख दूंगा, मतलब तीन पावर रख दूंगा मैं, और उसमें से माइनस क्या करूंगा, इन दोनों का मल्टीप्लाई, तो दोनों का मल्टीप्लाई क्या हो जाएगा, थ्री रूट थ्री हो जाएगा। अब आपको एक चीज़ अच्छे से मालूम है कि जब यहाँ पर रूट है, इसकी पावर कुछ भी हो तो ये जो पावर है ये यहाँ बाहर आ जाती है, तो मैं इसे थ्री रूट थ्री लिख दूंगा, माइनस का थ्री रूट थ्री हो जाएगा। अब प्लस का थ्री रूट थ्री से माइनस का थ्री रूट थ्री कट गया तो आंसर कितना बचा, जीरो। पहला ऑप्शन सही हो गया। GROUP - D 2018 का प्रश्न है। Algebra के ये प्रश्न आपने करे हैं, इस संख्या को लिखते हैं। जब यहाँ पर पावर दो होती है तो दो को ही पावर रख देते हैं, दो को ही घटा देते हैं। लेकिन जब पावर तीन होती है तो इसके ऊपर पावर तीन रखते हैं और घटाते क्या है, इसका इससे मल्टीप्लाई को घटा देते हैं। पावर दो हो, तीन हो, चार हो, पाँच हो, छः हो, कुछ भी हो, मैंने सभी आपको प्रश्न कराए हैं। तो Algebra के वीडियोस देख लीजिए, चैनल की प्लेलिस्ट में जाके Algebra की प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी, वहां से सभी डाउट आपके क्लियर हो जाएंगे। ठीक है दोस्तों, अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, यदि a square minus B square बराबर दस और ए बी बराबर चार है तो ए की पावर चार प्लस बी की पावर चार का मान क्या होगा। चार ऑप्शन है दोस्तों। ये प्रश्न कम से कम 18 से 20 बार अभी तक परीक्षा में पूछा गया है, तो बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। ए स्क्वायर ए की पावर चार प्लस बी की पावर चार का मान, किसकी पावर, ए की पावर चार प्लस बी की पावर चार का मान, ठीक है, एक्स का मान। तो दोस्तों इसका क्या फॉर्मूला होता है, अगर आपने अभी तक नहीं पढ़ा तो इसका एक फॉर्मूला होता है, ए की पावर चार प्लस बी की पावर चार का फॉर्मूला याद करिए, A square माइनस बी स्क्वायर, ठीक है, plus two into A square into B square, ये फॉर्मूला होता है। ए की पावर चार प्लस बी की पावर चार का ये फॉर्मूला होता है, ठीक है। अब मैं यहाँ पर एक चीज़ आपको क्लियर कर दूं कि ए का स्क्वायर बी का स्क्वायर, जैसे कि ए का स्क्वायर और बी का स्क्वायर, तो इसका मतलब क्या है, ए बी का स्क्वायर हम कर सकते हैं, ठीक है, समझ में आई बात। ए बी का स्क्वायर का मतलब क्या है, ए के ऊपर भी स्क्वायर और बी के ऊपर भी स्क्वायर जो यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। अब इसको सॉल्व कर लीजिए, बस आंसर आ गया। A square minus B square कितना है, A square minus B square कितना है आपका दस है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या करेंगे, दस का स्क्वायर करेंगे, क्लियर। फिर क्या दे रखा है, प्लस टू दे रखा है, इन टू ए स्क्वायर और बी स्क्वायर, मतलब ए बी का स्क्वायर, ए बी आपका कितना है चार है, तो चार का स्क्वायर करेंगे, चार का स्क्वायर सोलह मैंने डायरेक्ट कर दिया। दस का स्क्वायर होता है आपका सौ, प्लस का दो का मल्टीप्लाई सोलह से करूंगा बत्तीस हो जाएगा। अब मैं सौ को और बत्तीस को जोड़ूंगा तो ये कितना हो जाएगा, एक सौ बत्तीस हो जाएगा। तो इसका मान कितना निकल के आ गया हमारा एक सौ बत्तीस। ये हमारे प्रश्न का क्या हो जाएगा सही आंसर, एक सौ बत्तीस पहले ऑप्शन में दे रखा है, ये आपके प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों सभी को सभी प्रश्न बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गए होंगे, किसी को भी किसी भी क्वेश्चन में कोई भी डाउट नहीं होगा। अच्छे तरीके से समझाया है ताकि एग्जाम में अगर प्रश्न पूछा गया तो आप कम समय में उसे सॉल्व कर पाएँ। ठीक है दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि आपके एग्जाम की तैयारी अच्छे से हो पाए। ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।